Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। NEET व JEE पोस्टपोन्ड के रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है, जिसकी हियरिंग 14 अगस्त 2020 को है। इसका क्या डिसीजन रहता है ये तो हियरिंग के बाद ही पता चल पाएगा, लेकिन एनटीए के नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग NEET व JEE के एडमिट कार्ड एग्जाम डेट से 15 दिन पहले डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे। मतलब कि JEE के एडमिट कार्ड 16 अगस्त से 20 अगस्त के बीच व NEET के एडमिट कार्ड 29 अगस्त से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे। अगर JEE के एडमिट कार्ड वेबसाइट पर अपलोड हो जाते हैं तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन पोस्टपोन्ड का आता है तो ये एडमिट कार्ड कैंसिल हो जाएंगे। तो इसके बारे में स्टूडेंट को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। एग्जाम से दो दिन पहले भी अगर सुप्रीम कोर्ट पोस्टपोन्ड का डिसीजन देता है तो अपलोडेड एडमिट कार्ड कैंसिल हो जाएंगे। तो अभी सब कुछ डिपेंड करेगा सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन पर। अभी JEE और NEET का एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करें, इसके लिए JEE का एडमिट कार्ड डाउनलोड के लिए आपको JEE की website J E main dot N T A dot nic dot in पर लॉगिन करने के बाद आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड का टैब मिलेगा। उसी प्रकार से NEET की website N T A neet dot nic dot in पर लॉगिन करके एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरी तरीका यह है कि बिना लॉगिन किए इनकी वेबसाइट पर जाने के बाद एडमिट कार्ड का ऑप्शन मिलेगा आपको, उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद मांगी गई डिटेल को सबमिट करने के बाद एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाता है। वैसे एक कॉपी आपके मेल पर भी एनटीए द्वारा भेज दी जाती है, आप वहां से भी प्रिंट कर सकते हैं। ये जैसे ही अपलोड होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अभी तो सब कुछ डिपेंड है सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन पर, तो जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें। सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन रहता है इसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।